यह स्मार्ट नोकरी में आप सबी का स्वालत है फ्रेंट जैसे कि मैंने पिछले वीडियो अभी अपलोड किया था कि बिहार में फर्स टाउन का जो एलोट्मेंट हो गया था MBBS और BDS का वो कैंसिल कर दिया गया था तो बहुत सारे स्टुडेंट का कॉमेंट हा कि जो कैंसिल हुआ है और जिन स्टुडेंट का कॉलेज में अलोट्मेंट कर दिया गया है MBBS और BDS में तो उनका डॉक्मेंट और उनका फी रिफरंड होगा या नहीं होगा इस पे चर्चा करने वाले हैं तो चर्चा करने वाले की वो रिफरंड करा सकते हैं या नहीं करा सकते हैं थर्ड इंपोर्टेंट है कि आखिर ये कैंसिल क्यों हुआ इस पे बात करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले क्लियर कर दूँ यह जो आपको मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे पहले क्लियर आपको दिखा दूँ यह कब रिलिज किया गया है यहाँ देखे 21.07.2019 किया निकल साम इवनिंग में यह रिलिज करके बताया गया था कि कैंसिल कर दे गया है और यहाँ पे क्लियर लिखा वाई कि जो एस्टूडेंट वैसे एस्टूडेंट जिन्होंने MBBS या BDS में किसी भी सहस्ता प्राइबेट या गोवर्मेंट कॉलेज में एडिविसन ले लिये है और उनका जिस सपोच करें कि आपने IGIMS में MBBS में आपका एलोट्मेंट किया गया है और इस बार जो कैंसिल होने के बाद अगर आपका PMCS में हो जाता है तो आपका IGIMS में जो भी डॉक्मेंट है और फिर रिफंड वो सब कुछ BCC के हाथ में है वो सब कुछ आपका रिफंड करके आपको PMCS में आपको कर दिये जाएगा सब कुछ automatic PMCS में आजागा या आपके द्वारा वो रिफंड कर दिया जाएगा इसमें आपको टेंसन लेने की ज़रोत नहीं है यहाँ पर आप लोग वीडियो को पॉज़ करके क्लियर यहाँ पर पढ़ ले आप लोग और 24 लोकिंग की सुबदा मिलेगा आपको 23 तरीक से लेकर 25 तरीक तक और फ्रेंड्स बात करते हैं कि आखिर यह कैंसल होने का कारण क्यूं है तो फ्रेंड्स कैंसल होने कारण मैं आपने नेक्स वीडियो में बताऊँगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर हो जाएगा आपको थोड़ा समय मैं 2018-2019 पे थोड़ा डिस्कस करूँगा EWS कोटा आनेस के बाद भी कटफ हाई गया 60599 जिनरल के गया वो सब मैं डिस्कस करूँगा नेक्स वीडियो में अभी ये वीडियो आपको समझ में आ गया चैनल को सब्सक्राइब कर दे नेक्स वीडियो में मिलते हैं